नमस्कार दोस्तों, टारगेट एम्स सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, एम्स के द्वारा एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली दोस्तों, भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। एम्स भोपाल से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। इसमें बात करें पोस्ट की तो लैब टेक्नीशियन के लिए भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। और दोस्तों, भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आप दोस्तों हमारे Telegram channel भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। आपको दोस्तों इसमें ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करना होगा, ईमेल के द्वारा आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आप हमारे Telegram channel से इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। और दोस्तों Telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन हो पाएंगे और एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। देख सकते हैं दोस्तों, भर्ती विज्ञापन All India Institute of Medical Science Bhopal से जारी किया गया है। मध्य प्रदेश भोपाल से भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है और आपको इसमें समय बताया जा रहा है starting date for receiving the application 12 अगस्त से दोस्तों इसमें आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। 26 अगस्त तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे और वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से दोस्तों आपका इसमें सिलेक्शन होगा। इसके लिए आपको समय बताया जा रहा है date of written test interview 28 अगस्त को आपका ये इंटरव्यू या रिटन टेस्ट हो जाएगा। दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन प्रोजेक्ट बेसिस पे जारी हुआ है, आईसीएमआर के द्वारा इसमें फंडिंग किया जा रहा है। आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो देख सकते हैं पोजीशन में लैब टेक्नीशियन के लिए पोस्ट है और इसमें क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपसे ट्वेल्थ पास मांगा जा रहा है, विथ थ्री ईयर का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। Medical lab technology BSc MLT आपके पास कंप्लीट होना चाहिए दोस्तों, या फिर आपके पास डीएमएलटी का कोर्स कंप्लीट है और वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है इसमें। सैलरी दोस्तों आपको इसमें अठारह हज़ार रुपये पर मंथ फिक्स सैलरी आपकी रहने वाली है। और बात कर लेते हैं एज लिमिट की, तो थर्टी ईयर्स तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपका एज डेट ऑफ इंटरव्यू के दिन तक आप थर्टी ईयर से अधिक नहीं होना चाहिए। और दोस्तों इसमें एक और पोस्ट शामिल है फील्ड इन्वेस्टिगेटर के लिए। इसमें आपसे ग्रेजुएशन डिग्री मांगा जा रहा है, साइंस से आपके पास ये डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। अगर दोस्तों आपके पास मास्टर डिग्री है सेम फील्ड में तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है और इसमें आपको thirty one thousand per month salary दी जाएगी। एज लिमिट सेम है, थर्टी इयर्स तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपको अप्लाई कैसे करना। तो हाउ टू अप्लाई में देख सकते हैं, the interested candidate may download the application form. ये आपको वेबसाइट बताया जा रहा, ऑफिशियल वेबसाइट AIIMS के आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे, या फिर दोस्तों आप इजी तरीके से Telegram channel से भी डाउनलोड कर पाएंगे। और Telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे। सेकेंड नंबर पे दोस्तों आपको बताया जा रहा है scan copy of the filled and sign application form along with photograph and attested copy of all the record certificate document must be email. आपको दोस्तों ये एप्लीकेशन फॉर्म साथ में उसमें फ़ोटोग्राफ आपको एक फ़ोटो अटैच करना होगा और attested copy of the all required certificate. उसमें दोस्तों आपको जिस बेस पे आप अप्लाई करेंगे, डिग्री, डिप्लोमा और टेंथ ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट, साथ में अदर आपके आईडी कार्ड उसमें अटैच करके सेल्फ अटेस्टेड आपको करना होगा। और पीडीएफ फॉर्म में दोस्तों आपको इस ईमेल आईडी पे सेंड करना होगा। एक पीडीएफ फॉर्म आपको बना लेना है सभी डॉक्यूमेंट के, एप्लीकेशन फॉर्म और जितने भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है उसको आपको इस ईमेल आईडी पे सेंड करना होगा। और आपको डेट भी बताया जा रहा है छब्बीस अगस्त तक दोस्तों आप इसको अपना आवेदन जमा कर पाएंगे। और इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इसके लिए 28 अगस्त को आपका समय निर्धारित किया गया है। रिपोर्टिंग टाइम सुबह साढ़े नौ बजे आपको रिपोर्टिंग करना होगा इंटरव्यू के लिए। और इंटरव्यू में दोस्तों आपको क्या क्या ले जाना है वो भी देख लेते हैं। तो इसमें आपको बताया जा रहा है जो भी डॉक्यूमेंट आप सेंड करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म उसको आपको लेके जाना होगा। साथ में आपको ओरिजिनल हार्ड कॉपी, आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है और आपके सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा। वहाँ पे आपका ये वेरिफिकेशन होगा, वेरीफाई किया जाएगा आपके डॉक्यूमेंट का। और एड्रेस देख सकते हैं दोस्तों, आपको एड्रेस भी बताया जा रहा है सिक्स नंबर पे। On the day of written test interview the candidate must report the principal investigator in the department of gynaecology, first floor, academic block, hospital building, AIIMS Bhopal में दोस्तों आपका ये इंटरव्यू होगा। और रिपोर्टिंग टाइम और डेट आपको बता दिया गया है, अट्ठाईस अगस्त को आपका ये इंटरव्यू होगा, साढ़े नौ बजे आपका रिपोर्टिंग करना होगा इस एड्रेस पे। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ और आपको एप्लीकेशन फॉर्म हमारे Telegram channel में मिल जाएगा और वहाँ से आप इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। Telegram channel का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.